Hello my YouTube family, welcome to my channel. आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ अपना sarojini Nagar winter wear collection. पहले आप मेरे sarojini Nagar के उस ब्लॉग को देख लीजिए जिसमें मैंने मार्केट विजिट की है। उस वीडियो में मैंने आपके साथ पूरी डिटेल शेयर की है। मैं मॉर्निंग में चली गई थी, इवनिंग तक मैंने बहुत सारी शॉपिंग की है जिसमें मैंने footwear, jewellery and winter wear collection भी बहुत अच्छा आ गया है, वो भी मैंने वहाँ से परचेज किया है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ वही शेयर करूंगी। तो चलिए देखते हैं हम अपना पहला product. So now you can see this is my first denim shirt जो कि मैंने sarojini Nagar के सब्जी मंडी लेन से ली थी। मैंने उस वीडियो में आपके साथ लेन भी शेयर की है। ये आप देख सकते हैं जो कि है zara की, zara basic depth you can see. मैंने इसको ऑनलाइन अच्छा गूगल पर सर्च किया था तो ये इंडियन रुपीस फोर थाउजेंड समथिंग की पड़ रही थी और you can't imagine ये शर्ट मुझे सिर्फ पड़ी है वहां पर। उन्होंने वहां पर वीकली मार्केट थी, मंडे की वीकली मार्केट से मैंने ली है जो कि सिर्फ और सिर्फ मुझे दी है फोर हंड्रेड की, फाइव हंड्रेड की बताई थी। और मैंने वहां से और भी शर्ट्स ली थी। तो उनके पास अच्छा zara की, mango की और बहुत सारी अच्छे ब्रांड्स की वहां पर शर्ट्स उनके पास मोस्टली वेस्टर्न वियर ही थे। तो ये है शर्ट की ओवरलुक और ये है बैक। बैक में आप देख सकते हैं ये शेडेड है, ऊपर लाइट शेड है और नीचे ये dark, same as it is sleeves पर भी शेड है। और फ्रंट में भी आपने देखा कॉलर के पास ऊपर सेम जैसी बैक में है वैसी। मुझे बहुत पसंद आई ये शर्ट और मेरे फिटिंग भी बहुत अच्छी आई थी। नेक्स्ट है मेरी ये शर्ट जो कि बेबी पिंक कलर की है और इसका फैब्रिक बहुत अच्छा है। ये बहुत सॉफ्ट फैब्रिक है, कॉटन नहीं है, मिक्स है, बट ये रियॉन सा फैब्रिक है, बहुत अच्छा फैब्रिक है। इसके बटन्स जो है वो सिल्वर हैं, यू कैन सी। और ये इसकी पॉकेट्स जो है वो काफ़ी, इसमें इस शर्ट में मुझे एक यही चीज़ अलग सी लगी थी, काफ़ी बड़ी बड़ी सी पॉकेट्स हैं जो पहनने के बाद अच्छी लगती है। और ये हैं इस तरह से स्लीव्स। ये भी मैंने जहाँ से, वो मैंने आपको प्रीवियस zara की शर्ट जहाँ से उसी शॉप से मैंने ये शर्ट्स ली थी, यू कैन सी। अच्छा, वो जो मैंने zara की बताई थी वो फोर हंड्रेड की थी और ये मुझे उन्होंने दी थी फाइव हंड्रेड की टू शर्ट्स, एक ये थी और एक इसके बाद मैं अभी शेयर करती हूँ। हंड्रेड की टू जो मैंने बताया है, इसमें इसका कलर भी बहुत प्यारा सा है, स्काई ब्लू सा कलर है। और ये है इसके बटन्स, इसका डीप सा नेक है और इसकी स्लीव्स आप देख रहे हैं काफी लूज सी स्लीव्स हैं इसकी, बहुत लूज है, शर्ट भी काफी लूज है ये, बिकॉज ये है एक्सल साइज। और इसकी स्लीव्स का ये जो डोरी है ना, इसको खींचो तो ये प्लीट्स पड़ जाती हैं, फिर इसको टाइट कर लो। ये अभी खुला नहीं है, यहाँ से जो रफ सा वो सिलाई कर देते हैं ना, वो करी हुई है। इसको खोलूँगी तो ये लूप जो है, ये जो है, इससे ये टाइट हो जाएगा। बट ये काफ़ी लूज शर्ट है। पहनने के बाद बहुत अच्छी लगती है और इसका भी फैब्रिक कॉटन है, बट प्योर कॉटन नहीं है। अब देखते हैं winter collection, जिसमें है फर्स्ट नंबर पे मेरा ये स्वेटर। ये मुझे बहुत पसंद आया था। इसका कलर बेज सा कलर है और नाउ यू कैन सी इसका राउंड सा नेक है और फिनिशिंग देखिए इसकी, इसका कलर भी बहुत प्यारा कलर है। और यहाँ पर ये डिज़ाइन है, यहाँ ये चेन है, ये जिप गोल्डन है, सेम इसी कलर की है जो कलर स्वेटर का है उसी कलर की यहाँ पर ये जिप दी हुई है बोथ साइड, ये इस तरह से तिरछी सी और full sleeves. Now you can see its overlook. अच्छा आप देखिए बीच वाला पार्ट हल्का सा ये हाई लो सा पैटर्न है, तो बीच वाला पार्ट हल्का सा ये ऊंचा है और पीछे का जो है वो थोड़ा सा बड़ा है, लंबा है। ये है इसका बैक, जैसे कि sweaters का मोस्टली होता है प्लेन। नेक्स्ट है ये ब्लैक कार्डिगन जो कि बिल्कुल जेड ब्लैक कलर में है। इसमें ये वुडन बटन है, ये इस तरह से फोर बटन्स हैं और ये मैंने अपने लिए नहीं, ये मैंने अपनी सिस्टर के लिए लिया है। और ये ना काफ़ी, ये भी बहुत अच्छा सा सॉफ्ट सा स्टफ है। Now you can see Bonnie Alex का ये इसका टैग है, बोनी एलेक्स। नेक्स्ट है ये रेड स्वेटर जो कि टोमेटो रेड कलर में है, बहुत प्यारा सा है। वूलन, जब अच्छी वाली ठंड पड़ेगी ना उसके बहुत अच्छा काम आएगा ये। अच्छा इसका वूल भी बहुत सॉफ्ट सा है, टोमेटो रेड कलर में है और मुझे रेड कलर बहुत पसंद है। सो कमेंट डाउन किसको किसको रेड कलर पसंद है। Now you can see sleeves जो कि फिटिंग वाली स्लीव्स हैं इसकी लॉन्ग, और इसमें ना बुनाई में ही इसकी ये डिज़ाइन बना हुआ है। ये इस तरह से लाइंस हैं, फिर सीधी लाइंस हैं और साइड में ये डिज़ाइन बना हुआ है। यहाँ पर से ये लाइन है, बुनाई में ही इसका ये डिज़ाइन है और बहुत सॉफ्ट सा है वूल इसका। ये सब मैंने उन्हीं स्टॉल से लिए थे जो मैंने आपको वीडियो में sarojini Nagar के व्लॉग में शेयर किया है, जो स्टॉल साइड में होते हैं भैया लोग, तो काफ़ी रीजनेबल प्राइस में मिल गए थे। ये मैंने कुछ sweaters लिए थे और शर्ट्स जो ली थी वो अब मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। नेक्स्ट है ये शर्ट, बिकॉज समर सीजन का ऑफ है, winter collection वहाँ पर आ गया था, तो समर का मुझे काफ़ी रीजनेबल प्राइस में मिल गई थी ये शर्ट्स। तो इसका टैग भी उल्टा हो गया है क्योंकि ये ऐसे ही रखी हुई थी। और ये भी काफ़ी रीजनेबल प्राइस में मिल गई थी, जो कि ये प्योर कॉटन की शर्ट है। इसका कलर मुझे बहुत पसंद आया था।
नेक्स्ट है ये पिंक कलर की shirt. Now you can see इसकी फिटिंग बिल्कुल मेरे बहुत अच्छे से आई थी। जो मेरा साइज़ है सेम उसी फिटिंग की है ये, मीडियम साइज़। और ये है इसकी स्लीव्स जिसमें अंदर यही फैब्रिक लगा हुआ है जो इसके कॉलर पे लगा हुआ है। अच्छा, इस शर्ट में आप देखिए यहाँ पर जो है ये प्लीट्स हैं और प्लीट्स के पास में ही एक ये बटन अलग सा लगा हुआ है, स्टोन की तरह जो बटन्स होते हैं, और जो रिमेनिंग बटन है वो उसी कलर के हैं, प्लास्टिक के जो बटन होते हैं। तो एक ये शर्ट है, ये डार्क पिंक सा कलर है। नेक्स्ट ये शर्ट है जो मेरी मोस्ट फेवरेट शर्ट है और इसका कलर मुझे बहुत पसंद आया था। और मुझे पहले लगा कि मे बी मेरे टाइट हो, बट भी बिल्कुल मेरी फिटिंग भी बहुत अच्छी आई थी। मैं आपके साथ फोटो शेयर कर रही हूँ, यू कैन सी बहुत अच्छी लगी थी मुझे ये शर्ट। वहाँ से मैंने कुछ ब्लेजर और जैकेट्स भी ली हैं, जिसमें फर्स्ट नंबर पे है ये ब्लेजर। इसका कलर मुझे बहुत पसंद आया है, इसका टैग भी लगा हुआ है अब तक, मैं पहन के भी देखा था और ये बहुत अच्छा लग रहा था। अच्छा, इसमें यहाँ पर ना ब्लैक सा एक दाग लगा हुआ था, इसको उन्होंने बोला था कि ये साफ हो जाएगा और मैंने घर आकर जब वॉश किया तो वो बहुत ईजिली साफ हो गया। और पीछे इसमें देखिए ये बेल्ट दी हुई है जिसको मैंने पीछे ही इस तरह से टाई कर दिया था। यू कैन सी दिस, ये जो ब्लैक ब्लैक है ना, ये वो बोल रहे थे शॉप का जो शटर उनका है वहां पर उन्होंने इसको हैंग किया हुआ था बाहर ही, तो वहां से ये ब्लैक लग गया था। बट मुझे इसका कलर बहुत पसंद आया था। उन्होंने मुझे उस ब्लैक की वजह से, जो ब्लैक ब्लैक उस पर स्पॉट थे, उस वजह से उन्होंने मुझे बहुत ही रीजनेबल प्राइस में दे दिया था। आई थिंक ये मुझे फोर हंड्रेड या फाइव हंड्रेड के अंदर ही समथिंग कुछ ऐसे ही था, जो बहुत मेरे साइज का भी है और मैंने इसको वियर किया था तो बहुत अच्छा लग रहा था। और the best thing is this कि ये वूलन नहीं है, ये एक फैब्रिक जो खादी सा फैब्रिक होता है ना, उस फैब्रिक का है। तो इसको मैं विंटर में भी वियर कर सकती हूँ, इस जो स्टार्टिंग है उसमें भी वियर कर सकती हूँ, फैब के मंथ में भी वियर कर सकती हूँ और समर सीजन में भी इसको वियर कर सकती हूँ। तो ये बहुत अच्छा मुझे लगा पीस, क्योंकि इसको मैं दोनों सीजन में वियर कर सकती हूँ। अच्छा, नेक्स्ट है ये मेरा स्लीवलेस टॉप, जो कि अगेन खादी सा फैब्रिक है। ये कॉटन प्योर नहीं है, कुछ मिक्स जो खादी मिक्स होता है वो फैब्रिक है, प्योर खादी भी नहीं है, प्योर कॉटन भी नहीं है। और यहाँ पर इसकी स्लीव्स ओपन है और इसके बैक में, अच्छा यहाँ पर देख सकते हैं ये फिटिंग की जो सिलाई होती है, पता नहीं क्या बोलते हैं इसको, वो करी हुई है। और इसके मैं बैक दिखाती हूँ। अच्छा, बैक में ना इसके ये जिप दी गई है जो कि पूरी यहाँ तक है जिप, बस थोड़ा सा रह जाता है। स्लीव्स इसकी ओपन है, ये स्लीवलेस है। मैं स्लीवलेस मोस्टली वेयर नहीं करती हूँ, बट हाँ मैं इसमें स्लीव्स अटैच करा लूंगी या किसी जैकेट के साथ वेयर कर लूंगी। नेक्स्ट है ये स्काई ब्लू कलर में है, इसका भी कलर बहुत प्यारा है। ये मैंने मेन सरोजनी से नहीं लिया था, सरोजनी के बाहर ही एक अंकल थे जो बोल रहे थे कि ये शॉप का कलेक्शन है, किसी मॉल का कलेक्शन, और कुछ डैमेज की वजह से जो निकाल देते हैं, ये वो कलेक्शन है आई थिंक उन्होंने तो ऐसा नहीं बोला और ना ही मुझे यहाँ पर कोई डिफेक्ट इसमें दिखा है मे बी कुछ हो ऐसा। और ये जो है वो इसके एमआरपी देख सकते हैं नाइन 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 बट उन्होंने मुझे ये थ्री हंड्रेड का दे दिया था। और इसका जो वूल है वो कुछ जो रुआ रुआ होता है ना नाउ यू कैन सी उस तरह का है। बहुत सॉफ्ट है बट ये लूज बहुत है। ये ओवर साइज है सो मे बी मैं इसको भी कुछ करके फिटिंग कर लूँ या कुछ कर ही लूँगी इसका भी। बट हाँ ये मुझे इसका कलर फैब्रिक और इस प्राइस रेंज में बहुत अच्छा मुझे मिल गया है। बहुत सॉफ्ट सा है। दैट्स वाई मैंने इसको ओवर साइज़ भी ले लिया और उनके पास सभी ओवर साइज़ ही थे। चाहे ये ग्रे कलर का स्वेटर जो कार्डिगन है और इसकी सबसे बेस्ट पार्ट मुझे यही लगा था कि यहाँ पर इसके ये लेस लगी हुई है और इसमें लेस में ही लेस में ही ये बटन है जो कि पर्ल के हैं। इस तरह से आप देख सकते हैं, ये सिर्फ़ मोती नहीं है, उसके बने हुए ये बटन है। और स्लीव्स काफ़ी लॉन्ग है और उसमें आगे ये वही लेस लगी है जो नेक पे है। अच्छा ये भी मैंने वहीं से लिया था जो बीच में भैया लोग खड़े होते हैं, मैंने वीडियो में आपको दिखाया था। तो काफ़ी अच्छा है ये और पहनने के बाद भी अच्छा लग रहा है। हल्का सा लूज़ है, स्लीव्स पर हल्का सा लूज़ है और ये इसका काफ़ी सॉफ्ट सा है वूल, इसका हार्ड नहीं है जो चुभता है वो वाला नहीं है, सॉफ्ट सा है। नेक्स्ट है ये ग्रे कलर का शर्ट है, ब्लेजर तो नहीं कह सकती क्योंकि ये फैब्रिक जो है वो आई डोंट नो इस फैब्रिक को क्या कहेंगे, ये खादी सा फैब्रिक है, कॉटन में मिक्स किया हुआ जो खादी होता है वो फैब्रिक है। इसके डार्क ग्रे कलर के बटन्स हैं और यहाँ से ये जो है वो सिलाई करी हुई है, अलग से अटैच है। इस तरह से इसकी स्लीव्स हैं, स्लीव्स पे कोई बटन नहीं है बट हल्का सा ये खुला हुआ है पीछे इसके। और मैंने सिर्फ इसी वजह से ली है क्योंकि ये हुडेड है और वहाँ पर हुडेड का कलेक्शन ज़्यादा नहीं था सरोजनी में। इस तरह से शर्ट्स में जो हुडेड होती हैं, हुडेड शर्ट्स जो ये हुडीज़ होती हैं, उनका कलेक्शन बहुत ज़्यादा नहीं था, तो मुझे ये पसंद आई, दैट्स वाई मैंने ले ली। और ये काफ़ी रीजनेबल मिली थी। जहाँ से मैंने आपको फर्स्ट दिखाई है ना zara की जो शर्ट डेनिम की, वहाँ से मैंने ली थी, जो आई थिंक सिर्फ और सिर्फ टू हंड्रेड की ये दी थी मुझे। नेक्स्ट है मेरी ये मोस्ट फेवरेट जैकेट, जिसको मैंने एक बार में ही पसंद कर लिया था। ये उनके शॉप के बाहर लगी हुई थी और मुझे बहुत पसंद आई। ये यहाँ पर ना इसके अंदर ये फैब्रिक लगा हुआ है और ये डोरी मैंने आपको दिखाने के लिए बाहर निकाल ली है। यहाँ पर ये आपको दिख रही होंगी ये सिलाइयाँ, इससे इसमें ये डोरी पड़ी हुई है। इसको आप जब इस तरह से अगर खींचेंगे तो यहाँ आपकी फिटिंग की हो जाएगी। ये बेल्ट की ही तरह है। और ये इसकी जिप है जो कि मैं ओपन करके दिखाती हूँ। नाउ यू कैन सी अंदर इस तरह से इसके फैब्रिक लगा हुआ है, जिससे ऐसा लुक आएगा कि आप अंदर कोई शर्ट पहने हुए हैं।
ये है इसकी पॉकेट्स और यहाँ पर इसकी ये जिप है और ये सिर्फ डिज़ाइन में ही जिप दी हुई है, ये डिज़ाइन है इसका और ये अंदर क्या हुआ है, निकल आओ भाई। ये इसकी स्लीव्स हैं और इसके बैक में ये है इस तरह से, यू कैन सी। इसका कलर ना ब्लू सा कलर है, बहुत प्यारा सा कलर है जो एग्जैक्ट वीडियो में नहीं आ रहा है। और ये इसका ये कैप है जो हुडेड है, इसमें ये अलग से दिया हुआ है और ये जो जैकेट के साथ का जो फैब्रिक है वो अलग है। You can see it's overlook. ये जैकेट मुझे पड़ी है सिर्फ और सिर्फ 500 की। बहुत ही बार्गेनिंग करने के बाद उन्होंने 15 मिनट्स लगाए थे सिर्फ इस जैकेट के लिए, क्योंकि उन्होंने मुझे बताए थे इस जैकेट के आई थिंक 1100 या कुछ ऐसे ही बताए थे। बहुत कम करने के बाद मैंने उनसे <laughs> ओनली 500 में ली है। नेक्स्ट और लास्ट है ये, जो कि आपने मेरे sarojini Nagar के ब्लॉग में भी देखा होगा। ये बहुत सारी शॉप्स में इस कलर के बहुत सारे ब्लेजर थे और जैकेट्स थी जो काफ़ी रीजनेबल थे, two two three three hundred के। उसी में से मैंने ये लिया था। मोस्टली वहाँ पर डिफेक्टिव थे। अच्छा, डिफेक्ट क्या था उसमें, स्लीव्स पे कलर लगा था या बीच में ही कहीं पर ऐसे अदर कलर के जो डायेबल फैब्रिक में भी उसका कलर लगा था, ये पता नहीं अलग अलग कलर लगे हुए थे, किसी में पिंक और ब्लू। तो ये काफ़ी ढूँढने के बाद मुझ, क्योंकि मुझे ये कलर बहुत पसंद आया था, तो काफ़ी ढूँढने के बाद मुझे ये एक फ्रेश सा पीस मिल गया था। ये उस प्राइस रेंज में आई थिंक 250 या कुछ ऐसी 300 का ही था, जो मुझे बहुत पसंद आया और सेम मेरे साइज़ का मिल गया था। उसमें सभी साइजेस थे। अब मैं आपको इसके बैग दिखाती हूँ। बैक से ये कुछ इस तरह से है और यहाँ पर ये इसकी पॉकेट्स हैं दोनों साइड। इसकी पॉकेट्स काफ़ी डीप हैं। मोस्टली blazers जो होते हैं उनकी पॉकेट्स डीप नहीं होती हैं, तो उसमें मोबाइल या आप कुछ नहीं रख सकते, बट इसकी पॉकेट्स डीप हैं। इस तरह के जो कलेक्शन होते हैं ना, जो आपको two two three three hundred के वहाँ पर मिलेंगे, वो उनको आपको काफ़ी ढूंढना पड़ेगा। इसको भी ढूँढने में मुझे बहुत टाइम लगा था। अदरवाइज ऐसा नहीं है कि मार्केट में आपको अच्छा स्टफ नहीं मिलेगा। अगर आपको रीजनेबल चाहिए है तो आपको ढूंढना पड़ेगा और उसके बाद भी आपको काफ़ी देखना पड़ेगा। समटाइम्स वो स्लीव्स को फोल्ड कर देते हैं, you have no idea sleeves में कट लगा हो या स्लीव्स छोटी हो, शॉर्ट हो, दैट्स वाई। अच्छा, ये इस तरह के जो होते हैं, जो टू टू थ्री थ्री हंड्रेड के होते हैं, वो आपको ट्राई भी नहीं करने देते हैं। बट हाँ, मैंने उनसे काफ़ी बोलने के बाद इसकी स्लीव्स को ट्राई कर लिया था, क्योंकि स्लीव्स शॉर्ट हों तो ब्लेजर बहुत बुरे लगते हैं। कोट हो, blazers हो या sweaters हो, उनकी स्लीव्स शॉर्ट हो तो तो बहुत बुरी लगती हैं। आई होप कि आपको मेरा ये विंटर वियर कलेक्शन पसंद आया होगा। जिस जो शर्ट ली थी वो भी आपके साथ शेयर कर दी है। सो मिलते हैं हम अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care and bye bye.